नमस्का दोस्तों आपका मेरे यूटूब एकांट में बहुत बहुत सवागत है आज इस वीडियो में बताएंगे कि आप अपने आईपैड या आईफोन के Enfuse एप में कैसे भी कोई मीडिया फाइल आइड कर सकते हैं तो सबसे पहले एक Wi-Fi या फिर एक Hot Spot की जुरुत हो जिसके जरीए दोनों connected हो जैसे यह मेरे पास लप्ताफ है लप्ताफ में हम देख लिए यह connected है ठीक टिप्लिंग आउटर से और उसी के साथ साथ अपने आईपैड में भी हम connected हो जा रहा है यह connect हो गया ठीक अब इसके बाद क्या करना है आप अपने आईपैड में infuse में जाए ठीक infuse जाने के बाद सबसे पहले यह यहां पर रहेगा आपका तो यहां setting सबसे नीचे corner में setting है उसपे click करेंगे feed at file ठीक फीड आता है यह पेज आता है अब इसमें क्या करना है इस पर आपका एक link के दिया है उस link को अपने google chrome में type कर लीजिए गा 0.168.0.105 इस पर आप जैसे एक click करेंगे यह username आइप प्रांसपोर्ट मांगेगा click तो आप username में यहां पर दिखा है infuse infuse करेंगे और password में 9684 enter कर लीजिए यह आप आपका खुल गया अब इसमें कोई भी आप video डालना चाहते है जैसे example हम अपने files है एक छोटा से video ले लेते हैं ठीक कुछ ही भी का मालो यही लेते हैं ठीक इसको हम में डालेंगे ऐसे ड्राइग और ड्रॉप करेंगे यह खुद अपने आप आपके आइपाइड में अड होने लगए दोस्तों अगर आपके पास ऐसा कोई hot spot है जिसमें net नहीं है यह फिर यह करते यह समय आप net बंद कर देंगे तो और तेज इस पर जाएगा ठीक किसमें मेरा net चला इस पर जारा तो यह net बंद रहता है तो और तेज जाएगा ठीक अब यहां पर देखिए आइड होगा, अब यहां अपने आइपाइड इसकिन पर भी देखेंगे, तो यह फाइल आ गई है, आगई है, अब इसको प्ले करेंगे, देखिए, आया न, इस वहां बन्द करते हैं, इस तरह से आप कर सकते हैं, एक इस तरह से आप अपने या फिर आडियो फाइल या वीडियो फाइल दोनों आप डा सकते हैं, तो यह वीडियो आया है पसंद, तो लाइक करिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और कोई कमेंट है, यानि आपको कोई, और कोई सवाल है सुझाओं है, तो आप जरूर कमेंट बॉक में टाइप करिये, धन्नमाद मिलते हैं अंगलों वीडियो में,